हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों, एक कस्टमर का कमेंट आया था और उनका कहना ये था कि जैसे मैं सेल्स इनवॉइस जनरेट करता हूं तो मेरे सामने ओनली आइटम का नाम, क्वांटिटी, यूनिट, प्राइस और अमाउंट दिखाई देता है, लेकिन कस्टमर का रिक्वायरमेंट था कि मुझे MRP दिखाई में आना चाहिए, इसके अलावा HSN कोड इसमें दिखाई में आना चाहिए और डिस्काउंट कितना मैंने काटा है वो दिखाई में आना चाहिए। तो इसके लिए मुझे क्या करना है? तो दोस्तों, ये जो इनका जो कमेंट्स था वो मुझे अच्छा लगा और काफ़ी लोगों को मालूम नहीं है कि Busy Accounting Software के अंदर आप जो इनवॉइस बनाते हो, अभी ये भी मालूम नहीं है कि बिजी के अंदर बिलिंग का जो प्रोसेस होता है दो तरीके का प्रोसेस रहता है, एक पोस्ट रहता है और एक स्टैंडर्ड रहता है। ये वाला जो आप देख पा रहे हो ये स्टैंडर्ड सिस्टम है इनवॉइस बनाने का, और जो पोस्ट है, पोस्ट मैं आपके लिए बताता हूँ। जैसे कस्टमर का जो रिक्वायरमेंट था उस हिसाब से मैंने एडिशनल से एडिशनल होम स्क्रीन पे आप क्या-क्या चीज़ें देख सकते हो वो सारी चीज़ें मैंने ऐड कर दी है। यहाँ पर अगर आप सेल्स इनवॉइस बनाते हो तो अगर आपको किसी का डिस्काउंट दिया है तो वो आपको आइटम पे जाके ही आपको पता चलेगा, लेकिन यहाँ पर एक इमेज का स्क्रीनशॉट भी मैंने ले रखा है। तो दोस्तों, अगर यहाँ पे आप बिलिंग करते हो तो आपके सामने आइटम का नाम दिखाई दे रहा है, HSN दिखाई दे रहा है, MRP दिखाई दे रहा है, क्वांटिटी दिखाई दे रहा है, यूनिट दिखाई दे रहा है, लिस्ट प्राइस दिखाई दे रहा है, डिस्काउंट दिखाई दे रहा है और डिस्काउंट का अमाउंट, मार्कअप, मार्कअप का अमाउंट, प्राइस, इसके बाद इसका अमाउंट, अमाउंट के बाद परसेंटेज, ये इतनी सारी चीज़ें इसमें दिखाई दे रही है। अब जैसे आपने किसी आइटम का HSN नहीं डाल रखा है या गलत डाल रखा है तो वो आप देख सकते हो। अगर आपने किसी आइटम के अंदर कोई MRP नहीं डाल रखी तो उसको भी आप डिस्प्ले पे देख सकते हो। इस तरीके से इंटरफेस हो जाता है। और ये जो बिलिंग प्रोसेस है ये किसका है? ये स्टैंडर्ड का नहीं है, ये है पोस्ट का। तो अब आपके माइंड में सवाल ऐसा उठेगा कि पोस्ट करने के लिए यानी इस तरीके से बिलिंग करने के लिए हमें क्या करना है, और इसका मैंने वीडियो भी बना रखा है। लेकिन ये जो पॉइंट है, काफ़ी लोग हैं जो कमेंट करते हैं बीजी का बाय डिफ़ॉल्ट जो सिस्टम आता है उसका यूज करते हैं, और बाय डिफ़ॉल्ट जो सिस्टम आता है उसके अंदर ओनली स्टैंडर्ड का ही सिस्टम चालू रहता है। तो अब आप लोग चाहते हो कि मैं इस तरीके से बिलिंग करना चाहता हूं तो आप कैसे कर सकते हो, इसका तरीका मैं आप लोगों के लिए बता देता हूं कि आप लोग जैसे बिलिंग सेल्स बिल बनाओगे तो इस तरीके से आप भी कर सकते हो।
और ये बिल्कुल ईजी है। इस जैसे बिलिंग सेल्स बिल बनाओगे तो इस तरीके से आप भी कर सकते हो और ये बिल्कुल इजी है। इसको करने के लिए आपको क्या करना है, अभी नॉर्मल जो स्टैंडर्ड जो प्रोसेस है ये तो ये है, इसमें आइटम का नाम, क्वांटिटी दिख रहा है और इसका यूनिट दिखाई दे रहा है और प्राइस दिखाई दे रहा है और इसका अमाउंट दिखाई दे रहा है। अब जैसे आप इस पे एंटर करते हो तो यहाँ पे डिस्काउंट दिखाई देता है। डिस्काउंट के बाद अगर मार्कअप ऐड करना चाहते हो तो मार्कअप भी यहाँ पे दिखाई देता है, लेकिन आप हर आइटम पे जैसे आप ऊपर जाओगे तब जाके आपको दिखाई देगा। लेकिन कस्टमर का ये रिक्वायरमेंट था कि मुझे डिस्प्ले पे सारी चीज़ें शो होनी चाहिए, तो इसके लिए मुझे क्या करना है, तो दोस्तों सिंपल है, आप भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना है मैं प्रोसेस बताता हूँ। आपको पोस्ट में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशंस पे आपको क्लिक करना है, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशंस पे आपको क्लिक करना है, सेल्स पे आपको क्लिक करना है, मेन पे क्लिक करना है, वाउचर कॉन्फ़िगरेशंस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ जैसे वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करने के बाद में आपको क्या करना है कि जैसे ये वाला जो ऑप्शन है, कौन सा, enable advance post data entry, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको वाई करना है। वाई करने के बाद आपको क्या करना है, कॉन्फ़िगर एडवांस पोस्ट ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। अब यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें आप दिखाना चाहते हो, यानी आप यहाँ पे सेल्समैन का नाम दिखाना चाहते हो, यहाँ से आपने वाई कर दिया। नरेशन आप दिखाना चाहते हो, यहाँ से आपने वाई कर दिया। इसके बाद यहाँ पे HSN नंबर आप दिखाना चाहते हो, यहाँ से वाई कर दिया। इसके बाद आप MRP दिखाना चाहते हो, यहाँ से आपने वाई कर दिया। वाई करने के बाद यहाँ से सेव कर दिया, ठीक है, ये सेव किया। सेव करने के बाद यहाँ पर मैंने एक डिस्काउंट का ऑप्शन भी चालू कर रखा है। अब दोस्तों काफ़ी लोगों को अगर लगता है कि ड-, उसका डिस्काउंट का ऑप्शन चालू नहीं है तो वो कहाँ से चालू करना है, और मार्कअप है अगर आपका चालू नहीं है, आपको आवश्यकता है तो उसको भी कहाँ से चालू करना है, वो तरीका दोनों तरीके मैं आप लोगों के लिए बता देता हूँ। यहाँ पर इसको डिस्काउंट वाला आइटम वाइज डिस्काउंट वाला ऑप्शन वाई किया तो ये भी वाई हो गया। इसके बाद आइटम वाइज मार्कअप वाला ऑप्शन है, यहाँ से वाई करने के बाद इसका भी यहाँ से मैंने वाई कर दिया और इसे सेव कर दिया। अब मैं जैसे बिल बनाता हूँ, जैसे आप लोगों के लिए स्क्रीन पे मैंने दिखाया था उस तरीके से ही मेरे सामने इंटरफेस इसका नज़र आएगा। अब मैं जैसे बिल बनाता हूँ, सेल्समैन का ऑप्शन आ गया, सेल्समैन यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद आइटम का नाम मैंने डाला, यहाँ पे इसकी MRP आ गई, इसकी क्वांटिटी आ गई और इसकी प्राइस में डालना चाहता हूँ सौ रुपये। सौ रुपये के बाद यहाँ पे अगर पाँच परसेंट डिस्काउंट डालना चाहता हूँ तो पाँच परसेंट, पाँच रुपये का यहाँ पे डिस्काउंट आ गया। और इसके बाद मार्कअप ऐड करना चाहता हूँ, मार्कअप जो आपका मार्कअप होता है, मार्कअप क्या होता है कि जो भी आप एडिशनल कुछ खर्चा ऐड करना चाहते हो या कुछ आपका जो भी कॉस्ट आ रहा है उस पर ऐड करना चाहते हो तो आप इजी तरीके से ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से मार्कअप भी आप ऐड कर सकते हो। अब आप अगर कॉलम गिनते हो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं। जनरली आप जो स्टैंडर्ड के अंदर आप बिलिंग करते हो तो वहाँ पे पाँच ही कॉलम आपको नज़र आते हैं, तो यहाँ पे इतने सारे कॉलम नज़र आ रहे हैं। अगर आपको लगता है कि MRP आपकी गलत है तो आप उसको सही कर सकते हो, यहाँ से बिल्कुल सही कर सकते हो। यहाँ पे कितने भी जो भी आपकी MRP है दो सौ बीस रुपये मैंने डाला। यहाँ पे HSN का एक बार मैं देख लेता हूँ, HSN जो चेंज करना अलाउ नहीं है, लेकिन आपको यहाँ से पता चल जाएगा। अल्ट एम प्रेस करके यहाँ से HSN को अगर मॉडिफाई करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से आपका जो बिलिंग का जो प्रोसेस है, आप पोस्ट में बिलिंग कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप भी करना चाहते हो, चाहे आप सेल्स इनवॉइस के अंदर करो, चाहे परचेज के अंदर करो, चाहे सेल रिटर्न के अंदर करो या परचेज रिटर्न के अंदर करो, सभी का प्रोसेस इसी तरीके से रहता है। और इस तरीके से आप अपना जो वाउचर कॉन्फ़िगरेशंस के अंदर जो एडवांस वाला फीचर्स है, अनेबल एडवांस पॉस ऑप्शन, उस पर क्लिक करके आप सेटअप कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thank you.